हेलो गाइस, आज हम couple of cuckoos के episode 44 को एक्सप्लेन करने वाले हैं। लास्ट episode में हमने देखा था nagi और erika होटल से भाग गए थे और nagi Hiro के श्राइन में रुका हुआ है और उनके बीच में सब कुछ ठीक हो चुका था और erika nagi के घर पे रह रही है। और इस episode की शुरुआत में Hiro nagi को गुड मॉर्निंग बोलती है और वो कहती है अपने आप को लीड रोल पे पहुंचाने के लिए मैं कुछ करना चाहती हूँ। nagi कहता है और वो क्या है? Hiro कहती है शादी। और फिर वो nagi को एक टेम्पलेट दिखाती है जिसमें एक कपल वेडिंग जोड़े में होते हैं। nagi पूछता है तो तुम्हें वेडिंग सेरेमनी का टेम्पलेट बनाना है? Hiro कहती है सही कहा, हमारे श्राइन में शादियां भी कराई जाती है। आगे Hiro कहती है क्योंकि हमारे यहाँ शादी के लिए लोगों का आना कम हो चुका है तो मुझे लगता है ये सही टाइम है कि हमें अपनी डेटिंग टेम्पलेट बनवानी चाहिए और यही मेरा मौका है। nagi कहता है समझ गया। Hiro कहती है जब तुम एक शादी के जोड़े में किसी को देखते हो तो वो किसी स्टार से कम नहीं लगता है ना। और आगे वो कहती है तो इस शादी के जोड़े वाली टेम्पलेट के लिए दूल्हा और दुल्हन का रोल तुम और मैं करेंगे और ये कुछ इस तरह का होगा। और आगे Hiro कहती है क्योंकि हमारे श्राइन के फॉलोअर्स पुराने रीति रिवाजों वाले हैं इसीलिए ये हमें करना होगा, तुम्हें कोई प्रॉब्लम तो नहीं है ना? nagi सोचता है तो मतलब मैं और Hiro एक साथ वेडिंग फोटो खिंचवाएंगे। nagi खुश हो जाता है और कहता है चलो करते हैं। Hiro thanks कहती है और कहती है चलो इसके बारे में मॉम से पूछते हैं। और अगले सीन में हम देखते हैं कि Hiro की मॉम इसके लिए परमिशन नहीं देती और कहती है बेतुकी बातें मत करो, तुम्हारा फियांसे है तो ये करने का क्या मतलब, ये आउट ऑफ क्वेश्चन है। और वो nagi से भी कहती है तुम्हारी भी फियांसे है इसीलिए मैंने तुम्हें यहाँ एज अ गेस्ट रहने की परमिशन दी, बिहेव योरसेल्फ और भगवान से माफी मांगो। और ये कहकर Hiro की मॉम चली जाती है। Hiro कहती है मॉम को उस न्यूज वाली बात का पता चल गया है, वो न्यूज चैनल पसंद करती है पर वो जानती है ये तुम्हारी गलती नहीं थी और इसीलिए उन्होंने तुम्हें इस श्राइन में छुपने की परमिशन दी, पर मुझे लगता है वेडिंग फोटोज वाली बात आउट ऑफ क्वेश्चन है। nagi कहता है सॉरी मैं किसी काम ना आ सका। Hiro कहती है मैं तो फायर अप हो चुकी हूँ, अभी तो हमने शुरू किया है। और फिर हम Hiro की मॉम को देखते हैं जो डाइनिंग रूम को साफ करने आई थी पर उन्हें सब कुछ पहले से ही साफ दिखता है और हमें पता चलता है कि Hiro ने nagi से कहा था कि हम मॉम को मना सकते हैं, हम उन्हें पुश कर सकते हैं और वो एक पॉइंट पे मान जाएगी। और इसीलिए अब nagi सारे काम कर रहा था जिससे वो उन्हें मना सके। और अब nagi बर्तन धो रहा था और कह रहा था अगर ये बात है तो क्या मैं सब काम करके उन्हें मना पाऊंगा, मुझे ट्राई करना होगा, यही मेरा चांस है Hiro की मॉम के सामने अपने अच्छे पॉइंट्स रखने का। और erika की मॉम वहां आती है, वो कहती है तुमने तो सारा काम कर दिया। और nagi पूछ ही रहा था इसके बदले क्या आप, Hiro की मॉम कहती है नहीं, ये काम हमारे पार्ट टाइम वर्कर्स का था, तुमने तो और परेशानी खड़ी कर दी। ये Hiro की मॉम इसीलिए कह रही थी क्योंकि अब उनके वर्कर्स के लिए काम नहीं बचा था। और अब वो कहती है बर्तन भी तुम ही ने धोए हैं। nagi कहता है हाँ ये भी मैंने ही किया है। Hiro की मॉम बर्तन को अच्छे से देखती हुई कहती है मेरे पास बर्तन धोने का हुनर है। और nagi कह रहा होता है क्योंकि मैं यहाँ घर के काम में हेल्प करवा रहा हूँ तो क्या। और Hiro की मॉम कहती है जैसा कि लोग कहते हैं किचन मर्दों की काम करने की जगह नहीं है। nagi कहता है मैंने यहाँ पोछा भी लगा दिया है। Hiro की मॉम कहती है ये तो सुबह ही हो चुका था पर फिर भी तुम्हारा उत्साह मुझे अच्छा लगा। आगे वो कहती है Hiro का पहले से ही एक फियांसे है, तो मेरी अनमैरिड बेटी को एक अनमैरिड इंसान के साथ वेडिंग फोटो क्यों लेनी है? ये कोई मॉडल जॉब नहीं है। nagi सोचता है ये सही कह रही है। हीरो की मॉम जाने लगती है और nagi चिल्लाते हुए कहता है ये हम कर रहे हैं जिससे हीरो स्टार बन सके। अगर ये फोटो वो मेरे अलावा किसी और के साथ ले तो क्या आप मान जाओगे? हीरो की मॉम कहती है यहाँ ये प्रॉब्लम नहीं है। और फिर हम nagi को हीरो से माफी मांगते हुए देखते हैं। वो कहता है प्लान काम नहीं करा। हीरो कहती है ये तुम्हारी गलती नहीं है। nagi कहता है पर फिर भी तुमने ये सब प्लान किया था। हीरो कहती है ये अभी खत्म नहीं हुआ है, हमने तो अभी शुरू ही किया है, क्या तुमने अभी से ही हार मान ली? nagi कहता है पर तुम्हारी मॉम ने तो मना कर दिया। हीरो कहती है ये सब तो हमेशा से ही ऐसे ही चल रहा है, अगर हम अभी भी लगे रहें और अगर हम एंड में जीत गए तो विन तो विन ही होती है। और वो कहती है यहाँ का काम खत्म करने के बाद हम एक और बार ट्राई करेंगे। और nagi सोचता है तो हीरो अपनी मॉम से फाइट करते करते ऐसी बनी है। और इधर हीरो की मॉम कहती है मुझे नहीं लगा था कि ये बच्चे वेडिंग सेरेमनी की फोटो का प्लान करेंगे। और जहाँ तक उस nagi का सवाल है जिसने हीरो से ऐसा करवाया, आखिर ये है कौन? और आगे वो कहती है मैं समझ गई। और हमें एक आवाज आती है मैं जाऊंगा। और इधर हीरो और nagi को अर्थक्वेक जैसा लगता है और एक सुमो मैन nagi के सामने आ जाता है और कहता है तो तुम हो nagi? nagi कहता है हाँ मैं ही हूँ। हीरो कहती है मेरे डैड? जी हाँ गाइस ये हीरो के डैड ही हैं। और nagi चौंक जाता है और हीरो के डैड कहते हैं हम इसे सुमो से सेटल करेंगे, अगर तुमने मुझे हरा दिया तो मैं तुम्हें वेडिंग फोटो की परमिशन दे दूंगा। और फिर फाइट स्टार्ट होती है और nagi सोचता है ये मैंने खुद को कहाँ फंसा लिया, पर वो कहता है मैं ट्राई करूंगा। और हीरो nagi को चेयर करती है और nagi ट्राई करता है, पर ऑब्वियसली हीरो के डैड बहुत पावरफुल थे, वो nagi को उठाकर फेंक देते हैं और nagi हीरो के पास जाकर गिरता है और nagi कहता है ये नहीं हो सकता। और हीरो के डैड कहते हैं तुम पास हो गए। हीरो खुश होते हुए कहती है तुमने कर लिया। nagi कहता है पर कैसे? और अब हम nagi और हीरो के डैड को एक साथ बाथ टब में देखते हैं, जहां हीरो के डैड बताते हैं कि सुमो बस जीतने का ही नहीं है, बस मुझे फेस करने की हिम्मत करना ही तारीफ के काबिल है, मैं तुम्हें पसंद करने लगा हूँ। और वो हंसने लगते हैं। और हीरो के डैड इतने बड़े होते हैं कि nagi कहता है ये बेसिकली भालू है, पर आज ये दिन आ गया है कि मैं हीरो के डैड के साथ नहा रहा हूँ, मैं इनसे बात क्या करूँ। और हीरो के डैड कहते हैं nagi क्या तुम और हीरो किसी तरह के रिलेशनशिप में हो? nagi कहता है नहीं अभी तक नहीं। और हीरो के डैड कहते हैं पता है हीरो पे इतनी रिस्ट्रिक्शंस क्यों है? क्योंकि इस श्राइन में मैं आया, हीरो की मॉम और मेरी भी अरेंज मैरिज हुई थी। nagi कहता है ऐसा है क्या? और वो मन में कहता है या मुझे कहना चाहिए ये तो एक्सपेक्टेड था। हीरो के डैड कहते हैं आखिर ये 1300 साल पुराना श्राइन है तो बहुत सारे सिचुएशंस को कंसीडर करना पड़ता है। मैं यहाँ आया था इस फैमिली के मेंबर से शादी करने, मतलब हीरो की मॉम से, और उस टाइम हीरो की मॉम 21 की थी और मैं 23 का। जब मैं उससे पहली बार मिला था मैं उसकी हेल्प नहीं कर पाया, पर वो बहुत क्यूट लग रही थी, मुझे अभी भी याद है वो दिन। और हमें दिखाया जाता है जब हीरो के डैड पहली बार हीरो की मॉम से मिले थे तो हीरो की मॉम तो उन्हें देखते ही रोने लगी थी और कह रही थी क्या मुझे सच में इतने बड़े इंसान से शादी करनी होगी। और अब हीरो के डैड कहते हैं जब हमारी शादी हो गई थी तब भी कुछ टाइम तक वो ऐसी ही थी, वो दिन ऐसे थे जब मुझे लगता था कि मैं वन साइडेड फीलिंग्स को लेकर गाड़ी खींच रहा हूँ। nagi कहता है यहाँ तक पहुँचना आपके लिए बहुत मुश्किल रहा होगा। हीरो के डैड कहते हैं नहीं, ये तो कुछ नहीं था। वो कहते हैं ऐसे इंसान के साथ रहना तो ऐसा था जैसे सपने का पूरा होना, और इसीलिए मैं सोचता हूँ हीरो जिससे प्यार करती हो उसे उसके साथ ही शादी करने की इजाजत मिलनी चाहिए, क्योंकि हीरो की मदर श्राइन से इतना प्यार करती है कि वो उसकी शादी इसे बचाने के लिए ही करवाएगी। पर तुम्हें पता है, मैं जानता हूँ वो अभी भी पछता रही होगी। अगर उसने और मैंने प्रॉमिस नहीं किया होता तो आज वो अपनी लाइफ को एंजॉय कर रही होती। आगे वो कहते हैं ऐसा कोई दिन नहीं होता जब मैं उसके बारे में नहीं सोचता। nagi कहता है पर कुछ भी हो, आप अभी भी उनसे प्यार करते हो। हीरो के डैड कहते हैं तुमने सही कहा, और वो कहते हैं इसीलिए nagi मैं तुम्हारे साथ हूँ, गुड लक। और फिर वो दोनों बाथ टब से निकलते हैं, पर nagi को चक्कर आ जाता है। और नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं कि nagi लेटा हुआ था और हीरो और उसकी मॉम बात कर रहे थे, जहां हीरो अपनी मॉम से कहती है उसे थोड़ा सा चक्कर आ गया था पर वो ठीक है। और हीरो की मॉम कहती है जब भी तुम्हारे फादर की बात आती है कुछ भी ठीक नहीं होता। और हीरो कहती है मुझे लगता है nagi तो अच्छा टाइम बिता रहा है। और हीरो की मॉम कहती है तुम्हारा क्या, अगर तुमने वेडिंग पिक्चर्स की बात नहीं करी होती तो बात यहाँ तक कभी पहुँचती ही नहीं। तुम्हारे फादर ने परमिशन दे दी हो पर मैं नहीं दूंगी, चाहे ये काम के लिए ही क्यों ना हो। इस टेम्पलेट के बनने के बाद तुम अपने फियांसे को कैसे फेस करोगी। आगे वो कहती है इसके अलावा भी तुम श्राइन के लिए बहुत कुछ कर सकती हो, अभी भी टाइम है, स्टार्ट करो और इस तरह बिहेव करना बंद करो। और nagi उठ चुका था और ये सभी बातें सुन रहा था। और हीरो कहती है मैं नहीं करूंगी और मैं मेरे फियांसे से शादी भी नहीं करूंगी। हीरो की मॉम कहती है दोबारा नहीं। और वो पूछती है क्या इसके पीछे कोई रीजन है जो तुम इतना साफ मना कर रही हो, क्या तुमने प्रॉमिस नहीं किया था कि तुम एक बार ट्राई करोगी। हीरो कहती है क्योंकि जब मैं आपको और डैड को देखती हूँ तो ये क्लियर है कि आप खुश नहीं रह सकते, आपने उनसे शादी करी जिनसे आप परेशान हो। हीरो की मॉम शॉक हो जाती है और हीरो कहती है मुझे ऐसी शादी नहीं करनी चाहिए जिससे मैं खुश नहीं रह सकती। अगर मैं ये शादी ना भी करूं तो भी मैं श्राइन को प्रोटेक्ट कर सकती हूँ और इसके लिए मैं बहुत मेहनत भी कर रही हूँ। मैं अपने फियांसे की मदद के बिना ट्राई करना चाहती हूँ और खुद से ही श्राइन को ग्रो करना चाहती हूँ। nagi ये सभी बातें सुनकर उदास हो जाता है और हीरो की मॉम टेबल पे हाथ मारते हुए कहती है तुम ऐसी सेल्फिश बातें नहीं कर सकती, तुम जो भी कह रही हो तुम कुछ नहीं समझती। हीरो कहती है आप कुछ नहीं जानती। और हीरो के डैड भी आ चुके थे, वो कहते हैं रुको तुम दोनों। और वो हीरो की मॉम से कहते हैं तुम उसे वो क्यों नहीं करने दे रही हो जो वो करना चाहती है, बस वेडिंग पिक्चर लेना कोई फिक्शन से बड़ी बात नहीं है। हीरो की मॉम कहती है हम इस बारे में बात नहीं कर रहे हैं, और तुम्हारा क्या, तुम्हारे पास बस ये तुम्हारा भारी भरकम शरीर है और तुम कुछ नहीं कर सकते। हीरो के डैड कहते हैं ये सच नहीं है, मैं सब कुछ कर सकता हूँ। हीरो की मॉम कहती है मुझे नहीं पता तुम पे बिलीव करूं या नहीं। nagi सोचता है ये कन्वर्सेशन तो और ट्रबलसम हो रही है। और हीरो की मॉम कहती है तुम अपनी शर्ट के बटन नहीं लगा सकते। डैड कहते हैं बटन बहुत छोटे थे। मॉम कहती है तुम्हारी फिंगर्स बहुत फैट है और तुम चीजों को भी बड़ी जल्दी तोड़ देते हो और ना जाने कितने पेयर ऑफ सॉक्स को तुमने बेकार कर दिया है, इन्हें डिस्ट्रॉय करने के लिए तुम करते क्या हो। और इसके अलावा तुमने श्राइन की सीलिंग को भी तोड़ दिया था।
और आखिर में बच्चों को भी रुला दिया था। तुम बस एक ही काम मेरे बिना कर सकते हो और वो है सुमो।
और हीरो के डैड कुछ ऐसे हो जाते हैं और हीरो कहती है कम ऑन डैड, संभालो अपने आप को।
और nagi ये सब सुनने के बाद सोचता है कि हीरो की मॉम इन्हें छोड़ भी तो सकती थी, आखिर वो सुमो के अलावा और कुछ कर भी तो नहीं सकते। और फिर nagi रूम में आकर बोलता है तो ये बात है, ये सब बस यही शो करता है कि हीरो की मॉम और डैड हमेशा साथ थे। ये शो करता है कि ये दोनों हर रोज एक दूसरे को देखते थे और एक दूसरे के बारे में अंदर और बाहर दोनों तरफ से जानते हैं। ये सब कोई उसके लिए नहीं करेगा जिससे वो नफरत करता हो। इसका मतलब है कि आप हीरो के डैड से बहुत प्यार करती हो, है ना। हीरो की मॉम कहती है ये ऐसा है मानो दिखावटी रेस्टर्न लव। और हीरो के डैड तो रोने ही लग जाते हैं। और फिर हम हीरो और nagi को किचन में देखते हैं और हीरो कहती है thanks nagi, आज मैंने अपनी फैमिली के बारे में कुछ ऐसा जाना जो मुझे आज तक नहीं पता था। मॉम पहले डैड को पसंद नहीं करती थी पर धीरे धीरे वो उन्हें पसंद करने लगी। nagi कहता है हाँ वो करती है। हीरो कहती है तुम इतने कम टाइम यहाँ रहे और मैंने इतना सब कुछ सीख लिया, तो मैं सोच रही हूँ अगर हम शादी कर ले तो मैं कितना सब कुछ सीख सकती हूँ। nagi शौक हो जाता है। हीरो कहती है जस्ट किडिंग, पर मैं सोच रही थी कि अगर मैं किसी तरह फ्री हो गई जिससे मैं शादी करना चाहती हूँ उसके लिए, मेरा मतलब रीजंस को साइड करके कि वो दोनों अपनी शादी से खुश हैं जो कि मैटर करता है, तो आखिर में वो मान जाएंगे कि मेरी अरेंज मैरिज नहीं होनी चाहिए। और वो हंसते हुए कहती है तो ये ग्रैंड ओपनिंग होगी मेरी लव लाइफ की, और अगर किस्मत साथ रही तो तुम्हें पता है nagi, मैं हमेशा से ही तुम्हें लाइक करती हूँ। तो nagi मैं, nagi कहता है हाँ हीरो बोलो। और हीरो के डैड और मॉम वहाँ आ जाते हैं और उसके डैड कहते हैं ओई तुम दोनों, मैंने अपना इरादा बदल लिया है। हीरो तुम अपने फियांसे से शादी करोगी क्योंकि आज जो भी हुआ उसके बारे में मैंने दोबारा सोचा और मुझे लगता है फियांसे से शादी करने से ही तुम्हें खुशी मिलेगी। nagi और हीरो दोनों शौक थे। nagi कहता है क्या? हीरो कहती है आप क्या कह रहे हो, मॉम मेरी हेल्प करो। और मॉम कहती है शुक्र है सब ठीक हो गया। हीरो कहती है कम ऑन। और यहीं पे ये एपिसोड एंड हो जाता है। तो nagi की वजह से ही हीरो के डैड भी हीरो की अरेंज मैरिज के लिए राजी हो चुके हैं। तो अब क्या होगा हीरो और nagi की वेडिंग पिक्चर का, और erika nagi के घर पे क्या कर रही है, और Ai का भी कोई सीन नहीं आया तो चिंता मत करो, नेक्स्ट एपिसोड में सब दिखने वाले हैं। तो मिलते हैं जल्दी अगली वीडियो के साथ, जब तक के लिए बाय बाय।